नवस्कार आप देख रहे हैं डिज्याना नियूज मैं दिपकरजा का आपका स्वागत करता हूं आई रोख करते हैं आज दिनपर की खास ख़बरों की तरफ जो रंगमन से जुड़ता है वो इंसान बन जाता है ऐसा कहना है वो पास आय संजे जी का अपने अलप प्रवास फराज संजे जी ने बताय किस तरह से जिन्दगी को जिया जाए उसको जानने के लिए रंगमन से जुड़ना जरूरी है विणर सोसाइटी के द्वारा एजित तरंग मर्पार एक टॉक शोग के बारे में उपाज्या जी ने अपने अनुभव साजा किये। आई आपको दिखाते हैं कोच जलकिया। जौब में पहले क्या था गुदिया रोगते हैं। गुदिया समस्क्तर हो और उची रोगते हैं। आपके समझी रोगते हैं। जौब मुदिया एक शब्द है। जौब मुदिया रोगते हैं। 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 जिजैनल हो, प्रिइंटर हो, हम समय को एक मत्रीय इस समाद्र से कव्ह przetag लाएने जिसने माध्यव निसमे र All Claus टो होता है, और जैसे हूर रंग्मच को बातने हिं집 कि हम सवाल काना मुछ्टे हैं वस्ताइइ बात करते हैं ये हो रहा है क्या सही है गलत क्या हम सफशे क्लाओं है वुक्ते हैं को हम सोचने वाले है reckon कि हम सोचते हैं और ख़रते हैं संक एसे नहीं करते हैं कि हमें कुई राजनीज करनी है, हमें एक पाजिटिव वातावरन समाली में पहला करना है, हमेशा नातक या कुई भी कला हिंसक आहड़ पाना करना है, हिंसक नहीं हुआ है, कविता करने वाला आदमी, कविता पढ़ने वाला आदमी हिंसा नहीं करना है, कहानी पढ़ने वाला कि नाटक करने वाला जैनु कवहिया है वो राम मंदिर बाबी मुहतिक से कटर बिने रखता है तो गिराय क्या बढ़े क्या जिए उससे क्या मत्रूद से एक ऐसा महुल पैदा करना है इससे की तब्लुप चैन से अमन से शांती से रहे कि लोग अदालत का हुआ एंजन लोग अदालत का अध्यश्य जल्दिससे जल्द माम लोका निराकरन करना है क्योंकि पहले से देखने को आया है कि मामले बहुत जादा लंबित हो जाते हैं आए रोका जालत में 150 प्रक्रणा आए जिसमें से 15 से ज़्यादा का राजी नमा में बेश किया जा चुका है अक्ष आख्यों में बना जा चुदोव है तुन लुट नियुकाहिए का शुदिश्ब्राइब और दिजिएव माई मंत्री जो के नैशनल लुका जालत है इसमें सभी वतार के प्रत्राइब देना हैं लेम प्रत्रण भी हैं सिमिल परकाम आप राखारिक प्रकाम जल इजुद के प्रकान, सिल ब्सुद के पर 20% थी और चारीक्परसेंट कि छीयुची राखार और अधिक से इक प्रकाम के निलाहरacción amd adjustft अब याकोों अभकारशनम्स मा रखता हूं महामाहिम के आने से पहले हटाई जा रही दुकाने और तोड़े जा रहे चबूत्रे शेहर में हर तरफ अस्ताई अतिक्रमन देखने को मिल जाएगा महामाहिम के आने पर ही अतिक्रमन के वल उन जगों से हटाया जा रहा है जहां से महामाहिम राष्टपती गुजरेंगे आज आतिकरमन एरोडर्म से लेकर हन्मान कलोनी तक साफ किया गया इसमें रोट के दोनों तरफ मोजूद अस्ताई दुकान एवं चजबूद्रे तोड़े गए अलाकि नगरपालिकाने ने यहां सामान अटाने के लिए नोटिस पहले ही दे दिया था लेकिन जिन लोगों ने नहीं अटाया उनके लिए आतिकरमन विरोधी कारवाई की गई विरोधी कारवा फाई हो लोगई जगए है ने पुल को बजब। गए हैं झाल झाल एंगर जब। आल गरोगई के लिए लएटे जएगा है झाल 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 यह एरोड्रम से लेकर अनुमान चोराय तक दोनों साइट की ज्वाती करमल कर रहा है लोग भागोंने, दुबान दारोंने, कुम्ती दारकोंने, और शबूत्रे बगेरा जो आंगे बढ़ा रखें, बस्वे के पड़ बगेरा, पत्तर के पड़ बगेरा अटवाय जा रहे है और इनके लिए यहां से सामान आटाने का भी बोला गया, पेले के अपना सामान आटा लेकर नहीं दौरा नहीं ले रहा इस मामले में आज रगोंन से समाज के साथ रादोगर विदायक जैवरदन सिंग भी आज पुलिस अदिक शक्षाद मिले, उन्होंने इस बात के रगोंसी समाज का पृति निद्री मंडल भी आज पुलिस अदिक्षक से मिला, और उन्हें अवगत करा है कि जो समयाविदी उन्होंने मांगी थी, उसमें कायमी क्यों नहीं की गई, जिस पर पुलिस अदिक्षक ने सबको आश्वासन दिला है कि वह अपनी बात पर कायम ह और जल्द से जल्द इस मामले में ठोस कारवाई की जाएगी, रगोंसी समाज के पृति निद्री मंडल ने पुलिस अदिक्षक से कहा कि यदि ठोस कारवाई नहीं की जाती, तो समाज उगरांदूलन के लिए बादित होगा, वहीं उमेश रगोंसी को निया दिलाने के लि आजी भी बता रहा है, जबकि उसके खिलाफ जितने भी मामले लंबित हैं, उसमें कहीं भी हत्या का मामला दिखाई नहीं देता, इसके साथ ही जिस आट लाग की लूट के मामले में उसे संदिक्द मानकर गिरवतार किया गया था, उस मामले में भी उमेश रगोंसी का नाम पुलिस रिकॉर्ड में कहीं दर्जी नहीं है, इसकी मार्फीर संबंदी प्रतन में आज यूनों ने ये आज वासन दिया है कि मैंने जो समय दिया है उत्ते मैं पर गाइम हूँ और आप भी मेरे दिये हुए बच्चन पर भरोसा रखें इसका बतलब साफ है कि आज को कुछ ना कुछ हमारे प्रतन में पंजीवत करेंगे औ और हमारी F.I.R. हमको सुपूरत करेंगे इसके बाद भी मैं आपको पत्रदारों के बाद जम से पूरे पुलिस प्रसाशन सामान प्रसाशन और सरकार में बैठे वे नुमायंदों को ये आगाय करें देता हूँ कि यदि हमारी F.I.R. हुबेश की मात्वीर के संबंद में हुई तो अब हम पानवाजिकार आयूग में भी जाएंगे और कल केंडल मार्च करके समस्त जिलता का ज्यान अकरसित भी करेंगे जिसमें हम सभी समाजों को भी बुला रहे हैं सभी समाज के जंजाकरती अभियान कल खनवान चौराए से लेके जैस्तम चौराए तक हम करने वाले हैं केंडल मार्च उसके बाद हम सीम का भी लेराब करेंगे बाद में उक्तिस तारिक को महामईम राश्ट्रती बाउदे को समक्षवी इस प्रक्रण को ध्यान में लाएंगे हमें कोई नहीं रोप पाएगा जी एक जो हाथसा गुणा में हुआ कुछ दिन पहले जहां पर रगोंसी समाज के एक लड़के को पुलीस कस्टिडी में जिस प्रकास से उसको मारा और आज भी मैंने सुना है दो तीन दिन बाद भी वो लड़का आज भी बेहोश है यहां तक मुझे बताया गया है कि पुलीस के एक टियाए ने उसके नाकुन तक निकाल दिये और जो फोटो मुझे दिखी उससे एक बास पर्ट होती है कि जिस प्रकास से उसकी उस मुझ्लिम की ट्रीट्मेंट हुई पुलीस टेशन में वह मैं मानता हूँ कि मानव अदेकार की विरोद में है और जो लोग इसमें दोशी है उन पर सक्थ सक कारवाई होनी चाहिए अरगवंसी समाज हमारा पूरे जिले में सतिष्टित समाज है हमेशा जहां भी हम देखे कोई भी फील्ड में हो अच्छे पदों पर है और सभी लोग उनका समान करते हैं और सभी की एक ही मांग है इसमें कि अगर कोई भी गलती करता है सजा मिलती है तो सजा दो हम यह कभी नहीं करें सजा मत दो कानून के अनुसार उसको पूरी सजा मिलनी चाहिए लेकिन जिस प्रतार से पुलिस ने और एक पियाए ने उस लटके के साथ मारपीट की और आज भी उड़का बिहोश है तो उन पुलिस वालों पर कारवाई होनी चाहिए हमने मांग के उन पर एफाई होनी चाहिए है मुझे पूरा विश्वास है कि सब्सादों को इसमें उनका साथ दिना चाहिए कि देखिए अगर उनकी बात पर सुनमाई नहीं होगी तो मानता हूं फिर और आंदोलन आगे बढ़ेगा क्योंकि जहां तक मुझे बताया गया है कि शायद आशवासन दिया गया है पुलीस परशासन पे कि जो समासी मांगे है वो पूरी की जाएंगी और अगर मांगे नहीं में पुरी की जाती है तो जब मुख्यमंद्र जी आएंगे और और इक हूए और आहेगा तो उनके सामने हम अमारी मांग और जो म॥िंग। कि आम आदमेंपार्टी की पोहें चौपालों का जगे जगे हो रहा आयू जन इन चौपालों के माध्यम से आम पार्टी आगामी चुनाओं को लेकर मुखमत्र तयार कर रही है। इसके साथ इस पार्टी में सदस्ता बयान भी चलाया जा रहा है। आज इसी के सिलसिले में एक बैठक का एउजन भी किया गया। वहीं आगामी पार्टी इस बार भी सभी विदान सब अच्छेत्रों से अपने प्रदेदिनी उतारने वाली है। आगामी पार्टी मद्वदेश में सामाने नागरिकों से प्रदुप जनों से पुहा चौपाल के माध्यम से संबाद कर रही है। और मद्वदेश में आगामी विदान सबाचनावों को लेकर मुशना को तक त्यार कर रही है। उसी क्रम में आज हमने गुणा में भी गुवा चौपाल रखी है और साथ ही हम संगरात्मक द्रिस्टी से मंदल अद्रिक्षों की नुक्तियों को लेकर इस समय यात्रा और बैठके कर रहे हैं तो यहाँ आज गुणा विदानसवा और बामरी विदानसवा के बंडल अद्रिक्षों के साथ वेटक रखी है और उनको प्रिस्ट्षन दिया जा रहा है और साथ में नई निक्तियों को लेकर भी साथियों से चर्चकी जा रहे हैं साथ मई को आमाधी पार्टी मत्विदेश के अद्रेक्षा लोग अद्रुवाल जी गुणा आ रहे हैं जहां पर वो एक चौपाल कारिक्रम में रखुद्षनों से बात करेंगे साथ ही एक आमसवा को भी समभुदित करेंगे और त्रत्याश्यमों बोल्यकर भी गुणा और वामरी भी दानसभा में कई सारे लोगों से बातचीत जारी है जल्दी यहां से हम आदमी को मोखा हमारी काटिसे मिज़ए गुना से गुर्जड टेवल्स की बस नेशनल हाइवे करमांग 3 से जंजाली मक्सूद अंगर्द जा रही थी। जाए गया है जहां उनका इलाज चल रहा है मौके पर जंजाली पुलिस ने पहुंच कर कारवाई की है निश्चित तोर पर कहा जा सकता है कि बस इतनी तेजगती से भाग रही थी कि बस में लगे इंजिन गवर्नर स्पीट को दारे में न रख पाए आटीयों गुना की जो थो जो जो एप फिर लगा दिये दॉप्ट कोणान गल्साइब शी थी ने आटणोगाँ से पाए पीशियां मौके यज़ों के दूचिता कर दो भाग से जो आटब स्थीज़ों लिगुष्तु बूए जो नो दो एक दो पिशेंस आट ने आटड़र के लिगा देशना जा जिए जखे ये ऐनित नहीं तुम्हें तुम्हें नहीं जाक्तार्थ है नजए लगे वहाती है अथा सघ्रवाइब तुछ मिर्था बंज मुची का रहा ज़ेरा तो पिछा करो जयारा आटो पीछे अब बस में थे हाँ पूले स्पूरीट में बस चल रही किस जगे हुआ यह जे जञली गुर्जा टाबा के सामने किस चीज ते हुआ रख से ट्रक कड़ा था रॉंग साइड बस गई और यहां के बढ़काई कुछ बस ती गुर्जा थे बस में कितने लोग से बस पूरी और कोई लोग खतम हो गई एक लेटेस खतम होगी और दोफी भी कोई उम्मिद नहीं है उसके उम्मेद नहीं है जा पूरी खड़े थे हम बैठने वाले इनके ज्यादा लगी ए खड़े वाले इनके भी तो इस जगे तो यह जे गुर्जा डावा आगा ना सेवराई गुर जन्जाली के पाद जन्जाली और सेवराई गुर्जार दावा के बीच में आरोन नगर में भ्रामर समाज के तत्वादान में परशुराम जैन्ती दुंगदाम से मनाई गई इस दौरान चहर में विविन आयूजन हुरुए विप्रबंदूओं की ओर से संगित में संदरक पाद भी किया गया आरोन चहर में परशुराम जैन्ती पर विविन संगटों के द्वारा डेली निकाली गई इस द्वारान पर उश्राम जी की जैन्ती पर पुले करकर करकर मायुजित किये गए जिसमें विदायक जेवरदेश सिंग समेथ कई लोग मौजुद रहे पर शकर स्वागत भी किया गया अरुन से मारे सही होगी चंद्रे स्रगवन सी की रिप्टर एक बार फिर देखने को मिली वर्दी की दादागिरी दरसल पूरा मामला शांती पब्लिक स्कूल के सामने का है जहां दो पहिया वानों की चेकिंग बा चालानी कारवाई के चलते पुलिस एसाई रगवन सी ने मीडिया कर्मी को अपना रोबदार रवया दिखाया यूँ तो दो पहिया वान चेकिंग का सिलसल आए दिन चलता रहता है लेकिन आज कुछ निराली वान चेकिंग बा चालानी कारवाई देखने को मिली जहां मनमाने अंदाज में पुलिस एदिकारी चालान काटते नजर आए वहीं एक दो पहिया वान चालक की 500 रुपे की रसीत काटी गई और जब उस मीडिय कर्मी ने उससे कारवाई के बारे में पूछा तो बड़े ही रोविले अंदाज में सब इस्पेक्टर रगवाई चिन चालानी कारवाई के वीडियो बना रहे मीडिय कर्मी से मेडिया कर्मी के साथ चीना जप्टी भी की और अश्ली सब्दों का प्रियोग भी किया और अपना रोविल अंदाज दिखाया वहीं मेडिया कर्मी ने इस बात की सूचन अपने मेडिया साथियों को दी तो S.I. महोदे ने बड़े प्यारे रंग से कहते हुए बोले अजिया नेज में आज बस इत्मा ही नई खबरों के साथ हम फिर आजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार झाल झाल